हेलो बच्चों कैसे हैं आप लोग आज हम देख रहे हैं कुछ टर्म्स को ठीक है ये क्या है डी दी ओने से जब डी डी का formation होता है तो उस प्रोसेस को क्या कहते है या लिब्लिकेशन ठीक है उस प्रोसेस को क्या कहते है राप्लिकेशन और जब DNA से RNA का फॉर्मेशन होता है तो उस प्रोसेस को क्या कहते है उस प्रोसेस को कहते है ट्रांस्क्रिप्शन फिर जब RNA से DNA का फॉर्मेशन होता है तो उस प्रोसेस को क्या कहते है हम लोग उस प्रोसेस को कहते है रिव RNA से protein बनने की process को क्या कहते हैं? Translation कहते हैं, ठीक है? तो ये क्या होता है? ये जब DNA से DNA बनता है, तो ये क्या हो गया? इस DNA से DNA बन गया, तो इस process को क्या कहते है? Replication कहते हैं? अब ये DNA से फिर RNA बनना, तो उसे क्या कहते हैं? transcription फिर RNA से DNA बन सकता है ठीक है यह process को क्या कहते है reverse transcription कहते है मगर जब एक बार RNA से protein बन जाता है तो फिर इस protein जब हमें मिल जाता है तो फिर protein से RNA नहीं बनता है यह process reverse नहीं होती है ठीक है यह वाला जो term है एक replication, transcription और translation अब हम लोग एक एक करके उसे देख लेंगे तो आज हमारा क्या topic है आज हमारा topic है DNA replication ठीक है DNA से DNA का जो formation किस तरह से होता है तो उस process को आज हम देखेंगे यह DNA से DNA का formation कहा होता है जब cell division हमारा होता है उस समय एक यह जो cell division का समय था cell division में क्या होता था कि वो phases में होते हैं क्या होते हैं वो phases में होते हैं यह क्या है यह जो बड़ा portion है वो क्या interface है और यह छोटा portion क्या है यह क्या है M phase है जिसमें क्या होता है division होता है तो यह जो यह जो बड़ा portion है जिसे क्या कहते हैं इंटर Gap 1 phase कैता है इसमें क्या होता था इसमें होता था आपके Gap 1 slide क्या होता है , तो जब G1 में रहता है सेल तो यह क्या करता है यह अपने आपको growth करता है और अपने size में increase होता है ठीक है सेल का क्या होता है size increase होता है जब वो G1 stage में रहता है तो जब G1 जब इसका complete हो जाता है और यह S phase में enter करता है यह क्या करता है यह करता था यह DNA का duplication करता था कि क्या करता था DNA का duplication करता था क्यूं करता था क्यूंकि यह parent cell से character को router cell में ले जा सके इसमें chromosome number नहीं बदलते हैं जब DNA का duplication होता है तो उसे chromosome number same ही रहते हैं बट सिफ DNA का duplication होता है DNA के नंबर में increasement होता है ठीक है अगर अगर 2N है DNA तो 4N हो जाएगा जब वो duplicate करेगा तो ठीक है तो यह duplication इसलिए जरूरी होती है कि parent cell से उस character को जो character हमारा DNA का होता है parent cell का character किसमें जालना वो doubter cell में डालना इसलिए यह duplication करता है इसलिए क्या करता है replication करता है तो यह क्या होता है इस process में एक से एक DNA अपने जैसा complementary DNA का formation करता है दो DNA का formation कर देता है DNA replication का जो में जो process लगता है वो कौन टाइप का लगता है semi conservative type का लगता है ठीक है मेसल सल और स्टेल 1958 are proposed semi conservative method ठीक है तो मेसल सल और स्टेल जो थे तो इन्हों नहीं semi conservative type के method को दिया था कि DNA किस तरह से divide कर रहा है तो यह semi conservative type से divide कर रहा है तो यह semi conservative type क्या होता है conservative मतलब होता है आपके संरक्षित किसे क्या जाता है तो वो parental type का जो उसमें गुन होता है उसको ही डाउटर सेल में उसको संरक्षित करना ही क्या कहलाता है semi conservative तो semi का मतलब क्या हो गया half और half semi मतलब full नहीं हुआ अगर conservative पूरा full conservative होता तो क्या होता conserve हो जाता मगर जब इसमें लिखा वाए एक semi conservative होता है मतलब हम समझ पा रहे हैं कि यह क्या होता है यह एक DNA का stand है तो यह क्या होता है यह एक parental वाला एक चला जाता है एक stand और दूसरा क्या होता है यह newly formed stand का formation होता है ठीक है एक new है और एक क्या है old है इसमें भी क्या है जब दूसरा जो stand बन रहा है तो उसमें क्या है एक old है और दूसरा क्या है ये new है ठीक है new stand का formation हो रहा है अब इसे समझते हैं कि क्या होता है semi conservative मतलब क्या होता है अगर ये एक stand है dna का तो उस stand से दो stand का formation होना ये क्या है one हो गया ये क्या हो गया two हो गया one और ये two है तो दो stand का formation होना क्या कहलाता है ये कहलाता है duplication इसे क्या कहते है replication मर ये किस type का replication हो रहा है semi conservative तो इसमें क्या होता है semi means half हो गया parental एक parent का आधा हिस्सा एक new doctor cell में और दूसरा हिस्सा दूसरे डाउटबर इस डीने में चला जाना ही क्या कहलाता है semi conservative कहलाता है तो इसमें क्या होता है एक तो parental वाला है ये कौन सा है ये parental type का हो गया और ये क्या हो गया ये new form कर रहा है ये क्या है ये जो blue वाला है वो क्या new है और यह पिंक वाला हो क्या old है इसमें भी क्या हो रहा है pink वाला old है और यह stand क्या है new stand है तो दो अलग-अलग stand जिसमें एक old है एक new है और यह वाला भी DNA में एक old है और एक new है इस type के method से जो division हुआ और हो रहा है DNA brother का उसे क्या कहते है Carlos conservative कहते हैं इसे क्या कहते है semi conservative method कहते है यहाँ पर क्या है according to the semi conservative method after one round of replication every new DNA double helix would be a hybrid that consists consists of one stand of old DNA bond to one stand of newly synthesized DNA ठीक है इसमें क्या होता है मैंने बताया कि एक क्या होता है newly formed DNA होता है एक new DNA का form एक new stand के DNA के stand का formation हो रहा है दूसरा क्या होता है old stand जो है उसमें conserve हो जाता है ठीक है old stand एक में दोनों में conserve होता है और दो new stand का formation होता है इसे ही क्या कहते है semi conservative method कहते है ठीक है अब आगे देखते हैं हम लोग DNA replication in eukaryotes in nucleus of cell ठीक है यह कहा होता है eukaryotes के eukaryotes में कहा होता है nucleus के अंदर होता है ठीक है next क्या होता है DNA replication is the process by which DNA makes a copy of itself during cell division ठीक है यह कहा होता है जब cell division का time होता है तब यह DNA क्या करता है अपना copy बना लेता है यह क्या करता है यह अपना copy यह एक DNA है अपने जैसा दो DNA का formation कर देता है क्यों करता है क्योंकि यह एक generation से दूसरे generation में जब यह DNA carry हो तो सारा information दोनों में दोनों डाउटर सिल में present हो ठीक है cell division के S phase में यह process होता है ठीक है तो यह process होने के लिए क्योंकि यह biological method हो रहा है biological process हो रहा है तो इस process को होने के लिए क्या होता है इस process को होने के लिए लिए परिक है आपने के लिए कैसे बहुत सारे इंजाइम लगते हैं तो वह कौन खौन से इंजाइम लगते है तो पहला क्या होता है हेलिकेज इंजाइम ठीक है इसे क्या कहते हैं इसे अंजिपिंग इंजाइम कहते हैं तो हेलिकेज को क्या कहते हैं अंजिपिंग इंजाइम कहते हैं दूसरा क्या है टोपो आईसो मरेज यह डियने का स्टैन है जब डियने के स्टैन एक जिगह से जब हम खोलना शुरू करें तो यह आगे क्या होगा यानि बहुत जदा घुमाओं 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 क्या होगा घुमाओं बन जाएगा तो उस घुमाओं को क्या होता है एक इंजाइम यूज होता है उस इंजाइम को क्या कहते हैं टोपो आइसोमरीज ठीक है यह इंजाइम यहां पर आ जाता है और इस के tension को ये कम कर देता है ठीक है तीसरा क्या होता है RNA primaries ये क्या होता है ये RNA primaries एक enzyme है जो क्या करता है ये RNA का primer लाकर के लगा देता है ये किसका काम करता है template का काम करता है चौथा क्या है DNA polymerase ये लास्ट enzyme है वो क्या है DNA ligase ये कौन सा enzyme है repairing enzyme ऐसे कहाते है यह जो DNA है यह किसका structure है यह DNA का structure है तो यह क्या होते हैं यह बहुत strong hydrogen bond से बंधे रहते हैं तो इस nitrogen base को तोड़ना इतना आसान नहीं होता है तो इस hydrogen base को तोड़ने के लिए एक particular enzyme की ज़रुत होती है और वो enzyme कौन सा होता है वो enzyme होता है helicase और यह helicase भी क्या करता है वो ऐसे जगह पर एक ऐसा particular जगह पर काम करता है जहां पर क्या होगा उसे energy कम खर्च करनी पड़े अब लोग जानते हैं कि nitrogen base जो है एडिनीन किसके साथ जुड़ता है एडिनीन जुड़ता है ताइमीन किसाथ और किस bond से जुड़ता है double hydrogen bond से जुड़ता है guanine triple bond के साथ cytosin से जुड़ता है तो एडिनीन जो double bond से जुड़ता है और guanine जो cytosin से triple bond से जुड़ता है तो triple bond वाला जो जादा strong होगा comparison to adenine to thाइमीन तो guanine वाले को वो तोड़ने में ज्यादा energy यूज़ गोगा तो उससे अच्छा है कि वो कौन वाला bond तोड़े तो वो ये वाला bond तोड़े, adenine to thymine वाला तो जहां पर ऐसा reason क्या करता है ये helicase बहुत होसियार है ये helicase क्या करता है, ये DNA पर आता है और ऐसे reason को ढूंट यह क्या है एडनीन टू थाइमीन यहां पर भी क्या है एडनीन टू थाइमीन यहां पर क्या है थाइमीन टू एडनीन इस तरह का रीजन जैसे उसको मिलता है वो क्या करता है यह हैलिकेव आकर के यहां पर चिपक जाता है ठीक है इस बॉंड को क्या करता है तोड़ देता है और तोड़ करके क्या करता है तोड़ते चला जाता है ऐसे करके एक direction में तोड़ते चला जाता है यह किस तरह दिखेगा यह इस तरह का दिखने लगेगा यहां पर अगर hydrogen bound तूट जाएगा तो वो क्या होगा खुल करके इस तरह दिखने लगेगा तो इस तरह दिखने के धीज कर दिते इसके टेंसे अ को क्या होता है दस से परेशन आफ दड़ तो सिंगल स्टैंड औफ डी एनर क्रियों वाइसे कॉल्ड इसे क्या कहते हैं यह जो ट mot five का जो बन गया है तो इसे क्या कहेंगा रशाहिए दूब्लाइट क्या होता है था टू बिल्कुल ready होते हैं, next क्या होता है, formation of leading stand, यह leading stand क्या होता है, यह कौन सा end होता है, यह 3 primer to 5 primer direction में होता है, हम लोग जानते हैं, कि यह DNA का जो stand है, वो कैसा होता है, यह anti-polar होता है, इस एक stand का यह 3 primer to 5 primer है, तो दूसरा वाला जो stand होगा, तो वो क्या होगा? 5 primer to 3 primer होगा, तो यह जो leading stand है, यह क्या करता है, यह जैसे ही bubble बनता है, उसके बाद क्या होता है, leading stand और lagging stand का formation कर देता है, leading stand कुछ direction पे होता है? 3 primer to 5 primer direction में होता है, इसे क्या कहते है, leading stand कहते है, और lagging stand किसे कहते है, 5 primer to 3 primer direction पे जो वाला stand रहेगा, उसे क्या कहेंगे? ने lagging stand कहेंगे, next क्या होता है, a short piece of RNA primer produced by primase enzyme bind to the end of the leading stand, यह क्या कहता है, जैसे ही leading stand और lagging stand अलग-अलग हो जाता है, separate हो जाता है, यह leading stand और lagging stand separate हो जाता है, तो वैसे क्या होता है, एक primer आता है, एक RNA primer आता है, और इससे छोटा सा piece RNA का जोड़ देता है, यहाँ पर ठीक है, एक छोटा piece RNA का जोड़ देता है, यह कौन enzyme जोड़ता है, यह enzyme कौन सा होता है, यह primase enzyme होता है, यह primase enzyme आता है, और यहाँ पर एक छोटा सा RNA का primer जोड़ देता है, ठीक है, यह क्यों जोड़ता है, क्योंकि जो primase है, यह किसका काम करता है यह template का काम करता है तो यहाँ पर क्या होता है यह template सा चोटा सा यहाँ बना देता है हिस्सा जिससे कि यह replication सुरू हो सके ठीक है initiate यह जो primase है यह क्या करता है initiate करता है replication के लिए क्या करता है यह initiate करता है कि अब यहाँ पर सुरू होना चाहिए यह leading stand में जोड़ देता है the primary act as start point initial point यह start point हो गया ठीक है यह primer किसके जैसा act करता है starting point of DNA synthesis यह DNA synthesis के starting point यह initiation point के जैसा काम करता है ठीक है उसके बाद क्या होता है दूसरा एक इंजाइम आता है DNA polymerase यह क्या होता है यह DNA polymerase इंजाइम एक आता है और यह क्या करता है bind to the leading stand and then adding new complementary nucleotide base nucleotides bases कौन कौन से होते एडिनीन, thiamine, cytosine and guanine जो हम जानते है यह चार nitrogen bases है वो क्या करता है nucleotides bases को जोड़ना शुरू कर देता है to the stand of DNA in the five direction to three direction यह क्या करता है polymerase enzyme एक होता है एक enzyme जब ये दो enzyme इसका अपना अपना काम कर लिया पहला कौन सा है यहลिकेζ enzyme जो क्या करता है यह unzip कर रहा है दूसरा क्या कर रहा है यहां पर stand बनाता है नया stand बनाता है और दूसरा क्या होता है यह क्या बोल रहा है यह 5-to-3-direction में ही अपना stand बनाएगा तो हम लोग जानते हैं कि leading stand क्या होता है leading stand होता है 3 primer to 5 primer तो 3 primer है और 5 primer है यह क्या कर रहा है इसका तो यह fulfill हो रहा है क्योंकि हम लोग जानते हैं कि DNA का क्या होता है एंटी पॉलर होता है तो अगर यह leading stand 3 primer to 5 primer है तो यह DNA stand यह DNA जो polymerase है वो क्या बनाता है 5 primer to 3 primer direction बनाता है तो यह क्या करेगा यहां से बनाना सुरू करेगा और यह क्य straight forward में यह बनाना एक straight direction में यह बनाना सुरू कर देगा ठीक है next क्या होता है तो इस process को जो यह एक straight line में जब भी बनाना सुरू करता है अब DNA को तो उस process को क्या कहते है इस replication is called continuous replication इस process को क्या कहते है इस replication को जो कि एक series में बनाते चला जा रहा है तो उसे क्या कहेंगे उसे कहेंगे continuous replication कहेंगे ठीक है next क्या होता है next होता है lagging stand जो हम दूसरा stand है उसे क्या कहते है lagging stand कहते है इसकी polarity क्या होती है इसकी polarity होती है five primer to three primer होती है तो उसमें क्या होते है primase आया enzyme उसमें लग गए इस primase आया औ यह इस portion पर जुड़ेगा ठीक है यह 5 primer to 3 primer direction में ही जुड़ेगा तो यह क्या होता है यह जुड़ जाता है और जुड़ने के बाद क्या करता है कि बाइंड वैरियस पॉइंट तो यह क्या करता है छोटे छोटे पॉइंट में यह बनना सुरू हो जाता है क्योंकि अपना कि यह क्या करता इस तरह से एक छोटा पॉइंट बना यहां 5 primer to 3 primer DNA polymerase आया 5 5 primary 2 3 evaluations इधर देखा क्या इधर टो खुल नहीं तो इस तो पीसेज में तो पीछे घहा तो फिर यह क्या करता है फिर एक छोटा पॉइंट लिया छोटाउट लिए 5% सु आया फिर बनाए Owen फीर और यह खूँटा जाएगा तो यह से क्सेल जेए होग यह बन schaut तो इस फ्रेग्मेंट का फॉर्मेशन करता है तो इस फ्रेग्मेंट ओफ डियने को क्या कहते है ओकाजाकी फ्रेग्मेंट कहते है यह जो फ्रेग्मेंट में बन रहा है यह जो टुकरों में बन रहा है डियने तो उसे क्या कहते है उसे कहते है ओकाजाकी फ्रेग्मेंट तो ये किस डाइरेक्सन बनता है फाइव प्राइमर टू थृप्राइमर डाइरेक्सन बनता है. फ्राइव दियू कियो पड़ा गई इस फ्रेग्मेंट को सब से पहले देखने tegen वाले साइंटी इस है उनका नाम है रिजी ओकाई की पड़ा तो वह इस उनके नाम पर इन इस फ्रेग्मेंट का क्या नाम पढ़ा ओका जाकी फ्रेग्मेंट पढ़ा फिर कैसा होता है यह जो स्टैन बनता है यह इस वजह से इसका नाम क्या पढ़ गया ओका जाकी और यह fragment में बनने के वज़े से यह continuous नहीं रहा जिसके वज़े से यह discontinuous replication खहलाता है ठीक है इस type of replication is this type of replication is called discontinuous replication ठीक है इस type के जो fragment में होने के वज़े से इसका क्या नाम हो गया discontinuous replication फिर next क्या होता है DNA polymerase enzyme are removed all RNA polymerase यह क्या करता है जब DNA polymerase enzyme एहले तो वह आता नहीं है जुड़ता नहीं है और जुड़त के बनाता नहीं है उसको क्या चाहिए एक साचा चाहिए उसको क्या चाहिए प्रेम चाहिए जिसे कि वह अपना स्टार्ट करें अपना बनाना तो वो कौन सा होता है औरनी पॉलीमराज होता जो प्राइमर के तरह यूज होता है और वह आकर के उसे डिन पॉलीमर पॉलीमरेस को क्या करता है और शोना करना के खाए चलू आउन-देट polymerase जोड़ देता है ठीक है उसके बाद क्या होता है यह DNA polymerase जो होता है यह क्या होता है यह एक engineer के तरह चारों तरफ घूम घूम के देखता रहता है fragment को यह देखता रहता है replication को कहीं पर कोई गड़बड़ी तो नहीं हो रही है कहीं पर डिस बैलेंस तो नहीं हो रहा है यह क्या करता है यह एक इंजीनियर के तरह वर्क करता है और यह क्या करता है अपने वर्कर्स लोग को काम पर सही काम कर रहे हैं कि नहीं यह क्या करता है चेक करता रहता है यह क्या करता है यह चेक करता रहता है नेक्स्ट क्या होता है DNA polymerase क्या करता है DNA polymerase enzyme removed all RNA polymerase जहां जहां पर RNA polymerase शुरू होता है वहां वहां पर क्या करता है उसे remove करके यह अपना नया DNA polymerase वहां पर लगा करके वो bond बना देता है next क्या होता है the new stand is proof reading to make sure there are no mistake in the new DNA stand यह क्या मैंने बताया कि यह कौन काम करता है यह DNA polymerase enzyme है यह check करता रहता है proof reading करते रहता है यह check करते रहता है घुम घुम करके कि कोई भी जो stand बन रहा है वो क्या कोई इसमें कोई भी mistake नहीं हो इस DNA का जो replication हो रहा है उसमें किसी भी तरह का mistake नहीं हो इसके लिए क्या करता है यह check करता रहता है supervisor करता रहता है इसको stand को next क्या है at last an enzyme DNA ligase एक DNA ligase के बारे मैं बताया था वह क्या करता है वह repairing का काम करता है क्या करता है DNA ligase enzyme यह किसका का करता है repairing का इतिया प्रिपेरिंग का काम करता जहां जहां पर यह जो फ्रेग्मेंट बनता है ओका जाकी फ्रेग्मेंट उस प्वाइट को जोड़ने का काम कौन करता है ? यह डिंगयू करता है.. डिंड लाइगेश करता है... at the last an enzyme dm.lygese seals up the sequence of डिंगयू ठीक है .... क्या करता है DNA के सिक्वेंस को जहां जहां पर टूटा रहता है फ्रेग्मेंट में हील कर देता है उसे क्या करता है सिल कर देता है कि नहीं यह क्या करता है bindage का काम करता है या glue का काम करता है यह सब को टिपका देता है यह नहीं सब को ठीक कर देना है यह क्या है देखिए यह क्या है यह DNA का stand है एक कौन सा direction में होता है यह 5 primer to 3 primer direction होता है दूसरा क्या होता है 3 primer to 5 primer direction में होता है जैसे ही origin of replication मिलता है, काुण सा होता है, एडिनी अ थाइमिन वाला जिसमें hydrogen bond क्या होते हैं, थोड़े होते हैं, जिसमें hydrogen bond 2 होते हैं, जिसमें energy कम लगता है, जिसमें तोड़ना आसान होता है, जैसे ही वो point मिलता है helicase enzyme वहाँ पर जुड़ जाते है जुड़ करके क्या करते है unzip करने लगता है वो क्या करता है DNA को unzip करने लगता है उसके hydrogen bond को तोड़ देता है जैसे ही तोड़ता है तो एक segment का replication fork का formation होता है ठीक है एक segment का formation होता है उसे क्या कहते है replication fork कहते है एक तरफ से और DNA का formation होते चला जाता है नए DNA का replication होते चला जाता है तो यह क्या होता है जैसे ही helicase enzyme यहाँ पर जुड़ा और इसको क्या करता है खोलता है खोला जैसे अन्जिप किया तो वैसे ही क्या होता एक enzyme, यह कौन सा enzyme है, RNA polymerase enzyme है, यहाँ पर कौन सा enzyme आ करके जुड़ जाता है, RNA का एक छोटा stand आ करके यहाँ पर जुड़ जाता है, और जुड़ करके क्या होता है, फ्री प्राइमर पर जुड़ जाता है, जैसे फ्री प्राइमर पर जुड़ता है, तो DNA polymerase enzyme जो है, DNA polymerase उसका दो सर्थ जो है, वो फुलफिल हो जाता है, एक तो वो single stand पर बनाएगा, अपना stand, नया stand, और दूसरा क्या होता है, वो कौन-कौन तो वो जैसे ही बनाता है, तो वो कौन सा होता है, एक जो stand खुलता है, तो वो कौन सा होता है, ये unzip हो गया, ये unzip हो गया, तो कैसा बन गया, जैसे ही helicase enzyme, DNA से आकरके जुड़ता है, वैस क्या होता है, जो जो application fork होता है जिसका direction three dash to five dash रहता है stand को क्या कहते है उस stand को कहते है leading stand और दूसरा जो five dash to three dash direction में जो रहता है उसे क्या कहते है lagging stand कहते है ठीक है तो जो हमारा DNA polymerase enzyme है तो उसका क्या-क्या सर्थ होता है वो कैसे DNA बनाना सुरू करता है DNA stand बनाना सुरू करता है एक तो वो DNA के single stand पर DNA बनाना सुरू करेगा दूसरा क्या होगा उसे क्या चाहिए उसे चाहिए एक frame चाहिए जो कौन fulfill करता है DNA primase fulfill करता है जैसे ही DNA primase enzyme वहाँ पर जुड़ता है तो उसे पता चलता है ओ अच्छा हमको यहां से शुरू करना है बनाना DNA को तो और दूसरे तीसरा क्या होता है वो five to three primer का होता है five to three primer direction में ही बनाता है तो जैसे यहां primase आके जुड़ा तो DNA polymerase देखता है ओ अच्छे यहां पर frame जुड़ गया है मुझे यहां से इसे बनाना सुरू करता है वो इस direction में चलता जाता है और इधर पूरा DNA separate होता चला जाएगा DNA polymerase है वो leading stand पे आगे बढ़ते चले जाएगे तो एक side तो यह क्या चल रहा है continuous type से चलता चला जाएगा अब दूसरे type पर क्या होगा दूसरे stand पे यह जो leading stand है जो यह जो lagging stand है उस पे क्या होता है इसका तो यह कौन सा direction हो यह 523 primer हो गया यह कौन सा हो गया अब 523 primer हो गया तो अब यह जो यहां से जो क्या होगा यहां से अगर DNA बन डिने polymerase जुड़ेगा तो यह तो वह कैसा stand बनाता वह 523 बनाता तो मगर वह यहां पर तो 5 है तो यह तो यहां से जुड़ेगा इधर से जुड़ेगा वो किस साइट से जुड़ेगा वो बोलता है ठीक चलो मैं इसमें क्या करता हो यहां से बनाना शुरू करता है तो यह क्या करता है यहां पर एक प्राइमर लग जाता है इंजाइम यह वाला जैसे यह फ्रेम लगता है और डियने पॉल करके देखता है कि अरे इधर तो नहीं खूल रहा है यहां तक तो बना लिए कंप्लीट कर दिया अब क्या करना है मुझे जैसे यह पीछे मुण कर देखता है और भी यहां पर खुला हुआ तो अब क्या करता है यह यहां पर भी थोड़ा से जाकर करके बना देता है इस तरह स इसा बनाता है यह फाइब टो थ्री पोलर बनाता है तो यह इस तरह से बनाता चला जाता है तो अब यह जो इस फ्रेग्मेंट फ्रेग्मेंट जो टाइप का बन रहा है यह जो छोटा-छोटा टुकड़ों में बन रहा है तो उस फ्रेग्मेंट को कहते उस फ्रेग्मेंट को तो अब इसको क्या करता है यह DNA Polymerase यह चेक करता रहता है कि मैंने जो stand बनाया है वो बिल्कुल ठीक है कि उसमें कोई mistake है वो क्या करता है वो supervisor करता रहता है इस पूरे replication में तो अब देखता है क्या वो एक तो बिल्कुल continuous चलता जा रहा है यह वाला leading stand वाला तो दूसरा क्या lagging stand वाला क्या हो रहा है अब वो क्या करता है एक enzyme को क्या करता है चलो जाओ वहाँ पर enzyme होता है कौन सा DNA ligase ठीक है एक enzyme क्या होता है DNA ligase वो DNA polymerase क्या करता है चलो जो जाकर कि उसको चिपकाओ यहाँ पर तूटा तूटा फ्रेग्मेंट में बन रहा है तो वो क्या होता है वो DNA लाइगे जाता है और इसको यहाँ पर जोड़ता चलागाता है क्या करता है यह जोड़ता चला जाता है तो इस तरह यह फ्रेग्मेंट पूरा का पूरा जुड़ जाता है यहां पर प्रॉसेसिंग हो रहा है यह इस तरह से दीखने लगेगा फिर हाइड्रोजन बॉंड जैसे ही जुड़ेगा तो वो क्या हैलिक्स के जैसा मुड जाएगा अमुड के खुलता चला जैसे इधर जीप अन्जीपिंग हो रहा है इधर से करेख्र होता चला जा रहा है डिन उन बंता चला जा रहा है और इस तरह से पूरा का पूरा डिन जोbreaker प्रेशिएंट होटा है वह दो भाग में बढ़ जाता है ड़ो डिन में ही बढ़ जाता frente प्रोसेश तक impose को ही क्या कहते हैं डिएइनर या डिकेशन में कहते यह जो प्रोसिस को क्या कह रही है हम लोग डिये-ए रापिकिशन के लिए कुछ लिए जिसके बाइब जिसका फॉंसन को हमने डियेल में देखा है ठिक है यह यहां तक समझ आ गही होगी तो हम लोग अंगे surgical में क्या देखें गे डियाइने से डिय जो दिय कहते हैं DNA implication आज हम लोग क्या देखें DNA replication को देखें उसके enzyme उसमें लगने वाले enzyme के function को देखें next हम लोग क्या देखेंगे is DNA stands से is DNA stands से RNA के formation को देखेंगे ठीक है तो फिलहाल के लिए thank you झाल झाल